Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग CIVICS का जो रिवीजन क्लास चल रहा है उसका पैंतालीसवां पार्ट देखेंगे, जो आपकी सभी परीक्षा, GIC प्रवक्ता परीक्षा, TGT, PGT, GDC सभी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके पहले का पार्ट आप लोग प्ले लिस्ट में देख सकते हैं, जो आपके एग्जाम के दृष्टि से सारे प्रैक्टिस सेट को तैयार किया गया है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं। अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन है, भारत में लोकसभा व राज्यसभा के विरोधी नेता को सरकारी मान्यता दी जाती है क्योंकि, क्यों सरकारी मान्यता दी जाती है? क्योंकि ये कानूनी उपबंध है। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। सन 1977 के अधिनियम में जो है विपक्ष के नेता की परिभाषा राज्यसभा लोकसभा के ऐसे सदस्यों के रूप में की गई है जो तत्समय सरकार की विपक्षी ऐसी पार्टी का नेता हो जिसके सदस्यों की संख्या सबसे अधिक हो तथा उसे राज्यसभा लोकसभा के सभापति द्वारा इस रूप में मान्यता दी गई है। तो ये एक कानूनी उपबंध के तौर पर इसको रखा गया है सन 1977 के अधिनियम के तौर पर। ठीक है, तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्थगन प्रस्ताव पर जब बहस हो रही हो तो सदन को स्थगित करने की शक्ति किसमें निहित रहती है? तो ये सदन के अध्यक्ष के पास। ठीक है, ये ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। स्थगन प्रस्ताव पर जब बहस हो रही हो तो सदन को स्थगित करने का अधिकार जो है लोकसभा अध्यक्ष के पास होता है, वह सदन की कार्रवाई को रोक भी सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के संसद में अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव एक यथेष्ट प्रस्ताव होता है। ए ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, मूल प्रस्ताव जो है अपने आप में पूर्ण स्वतंत्र प्रस्ताव होता है जो सदन के अनुमोदन के लिए पेश किया जाता है और ऐसे ढंग से बनाया गया होता है कि उससे सदन के फैसले की अभिव्यक्ति हो सके। यह न तो किसी अन्य प्रस्ताव पर निर्भर करता है और न ही किसी अन्य प्रस्ताव से ये उत्पन्न होता है, इसलिए जो है इसे यथेष्ट प्रस्ताव के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन किए जा सकते हैं। तो राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन किए जा सकते हैं किसके द्वारा? तो ये संसद के विधेयक के द्वारा। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट होगा। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद तीन है इसमें उपबंध किया गया है कि संसद के विधेयक द्वारा जो है राज्यों की सीमाओं में क्षेत्रीय परिवर्तन किए जाते जा सकते हैं। तो इसका विवरण जो है आपको मिल जाएगा अनुच्छेद तीन में। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी लोक निगम की विशेषता नहीं है? लोक निगम की विशेषता नहीं है।
तो यह कानूनी पहचान है, लोक निगम की विशेषता होती है, तो बिल्कुल सही है। यह न तो किसी पर मुकदमा चला सकता है और न ही इस पर मुकदमा चलाया जा सकता है, तो ये आपका सही नहीं है। इस पर मुकदमा भी चलाया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका नहीं पूछा है तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और लोक निगम की जो विशेषताएं होती हैं यह कानूनी होती हैं, ठीक है। और यह किसी से अनुबंध कर सकता है, यह संपत्ति का मालिक हो सकता है, पृथक वैधानिक अस्तित्व होता है, ठीक है। और यह संपत्ति का मालिक हो सकता है, प्रशासनिक स्वायत्तता हो सकता है, भर्ती आदि में स्वतंत्रता दे सकता है, सार्वजनिक इसका अधिकार होता है, विशेष अधिनियम द्वारा जो है इसका निर्माण किया जाता है, स्वतंत्र वित्त व्यवस्था भी होता है लोक निगम का, ठीक है। तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, यह इसकी विशेषता नहीं है, ठीक है। यह न तो किसी पर मुकदमा चला सकता है, यह किसी पर मुकदमा भी चला सकता है और न किसी पर मुकदमा चलाया जा सकता है और इस, और किसी पर भी इसके द्वारा मुकदमा चलाया भी जा सकता है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। 103 नंबर क्वेश्चन है, भारत में वरिष्ठ सिविल कर्मचारी सर्वेंट्स के पदोन्नति के मामले में फैसला कौन करता है? तो ये मंत्रिमंडल समिति करती है, डी ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। भारत में जो वरिष्ठ सिविल कर्मचारी के पदोन्नति का निर्णय जो है मंत्रिमंडल समितियों द्वारा किया जाता है, तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। 104 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित संधियों का सही आरोही कालक्रम क्या है? आरोही पूछा है, यानी सबसे पहले किसकी स्थापना हुई थी, तो छोटे से बढ़ते हुए क्रम को आरोही क्रम कहते हैं। तो कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना 1996 में हुआ था, ठीक है। लैंड माइंस बैन ट्रीटी इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना 1999 में किया गया था। केमिकल वीपन्स एग्रीमेंट इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना आपका हुई हुआ था 1993 में, ठीक है। और indefinite indefinite extension of NTP इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1995 में हुआ था, ठीक है। तो इसको आरोही क्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है, तो सबसे पहले उन्नीस सौ तिरानवे आ जाएगा, यानी तीसरा सबसे पहले आ जाएगा। उसके बाद जो है कौन सा है, तिरानवे के बाद आपका पंचानवे आता है, ठीक है, तो चौथा हो जाएगा दूसरे स्थान पे। उसके बाद कौन है, उसके बाद पहला आ जाएगा, यहाँ उन्नीस सौ छियानवे है तो पहला आ जाएगा, उसके बाद जो है दूसरा आ जाएगा उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है। तो तीन चार एक दो, तो यहाँ पे भी कोट में आपका सही हो जाएगा, ठीक है, तीन चार दो एक, तो बी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
105 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके विचारों से राष्ट्रसंघ लीग ऑफ नेशंस की संकल्पना का उदय हुआ था? तो ये वुडरो विल्सन के द्वारा, ठीक है। राष्ट्र संघ की संकल्पना के उदय का श्रेय जो है वुडरो विल्सन को दिया जाता है। प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति व्यवस्था स्थापना हेतु जो है 10 जनवरी 1920 को राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी। हालाँकि यह संगठन भी अपने उद्देश्य में सफल नहीं हुआ। इसकी असफलता का सबसे बड़ा प्रमाण द्वितीय विश्व युद्ध का होना माना जाता है। तो इसकी स्थापना, राष्ट्र संघ की स्थापना 1920 में हुआ था और वुडरो विल्सन की सहमति से, उनकी सोच से, तो सी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में अनुसूचित जनजातियों के लिए निम्न में से कौन से विशेष प्रावधान किए गए हैं? यहाँ पे सही उत्तर का चयन करना है। तो लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में सीटों का आरक्षण दिया गया है, तो बिल्कुल सही है। केंद्र सरकार द्वारा कल्याण हेतु तो विशेष अनुदान देना अनुसूचित जनजातियों के लिए, तो ये भी सही है। सार्वजनिक सेवाओं और रोजगारों में सीटों को आरक्षण दिया गया है, तो ये भी सही है। शिक्षा संस्थाओं में सीटों का आरक्षण है, तो ये भी सही है। तो यहाँ पे चारों ऑप्शन आपका अनुसूचित जनजाति के लिए बिल्कुल सही है, तो डी ऑप्शन आपका इसमें करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस विधेयक को क्या कहते हैं जिसमें लोकसभा द्वारा स्वीकृति की जाने वाली सभी मांगे तथा संचित निधि प्रभार शामिल होते हैं? तो उसे विनियोग विधेयक कहा जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट होगा। संविधान में यह व्यवस्था की गई है कि भारत की संचित निधि से विधि सम्मत विनियोग के सिवाय जो है धन की निकासी नहीं होगी। तदनुसार भारत की निधि से विनियोग के लिए एक विनियोग विधेयक पुनः स्थापित किया जाता है ताकि धन को निम्नलिखित आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जा सके। और इसमें कार्य जो दिए गए थे, लोकसभा के, लोकसभा में मत द्वारा दिए गए अनुदान, और दूसरा दिया गया था भारत की संचित निधि पर भारित व्यय, ठीक है। तो इसमें ये दो मुख्य उद्देश्य भी शामिल किए गए थे, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समितियाँ या कमीशन है और गठन वर्ष है, इसको आपको मिलान करना है। तो अशोक मेहता समिति का गठन कब हुआ था? तो अशोक मेहता समिति का गठन जो हुआ था 1978 को हुआ था। ए में आपका तीन सही हो जाएगा। कराधान जाँच समिति की स्थापना कब हुई थी? तो कराधान जाँच समिति की स्थापना जो हुआ था उन्नीस सौ तिरपन चौवन के मध्य हुआ था। तो पहला आपका सही हो जाएगा, बी में आपका पहला सही हो जाएगा। स्थानीय वित्त जाँच समिति की इसकी स्थापना कब की गई थी? तो स्थानीय जाँच, स्थानीय वित्त जाँच समिति उनतीस उन्नीस सौ उनचास इक्यावन के मध्य हुआ था। तो दूसरा सही हो जाएगा, सी में आपका दूसरा सही होगा। जीवी के राव समिति ये संबंधित था आपका उन्नीस सौ पचासी से, तो डी का आपका चार सही हो जाएगा, ठीक है, डी में चार सही हो जाएगा। तो तीन एक दो चार किस कूट में है? तो तीन दो एक चार तीन एक दो चार है ना, तीन एक दो चार, तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न निम्न में से कौन सी वेबर की नौकरशाही की विशेषता है? सही उत्तर का चयन करना है। तो वेबर की जो नौकरशाही की विशेषता थी, व्यावसायिक योग्यताओं के आधार पर चयन करना था, सही है। अनुबंधन के आधार पर नियुक्ति देना था, ये भी सही है। स्टाफ के सदस्य व्यक्तिगत रूप से स्वतंत्र होते हैं, ये भी सही है। कार्मिक पद छोड़ने के लिए स्वतंत्र होते हैं, तो ये भी सही है। यानी एक दो तीन चार, चारों ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। ठीक है, वेबर की नौकरशाही की विशेषताएँ और भी थी इन चारों के अतिरिक्त। ठीक है, तो इसमें अवैयक्तिक कार्यविधियाँ भी थी, निश्चित कार्यविधियाँ भी थी, स्पष्ट श्रम विभाजन भी था। ठीक है, तो ये सारे जो है वेबर की नौकरशाही की विशेषताएँ में सम्मिलित थी। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन प्रशासकीय संगठन के क्षेत्रीय सिद्धांतों की हानियों के संदर्भ में गलत है? तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, बड़े क्षेत्रों के लिए ये अनुपयुक्त है, ऐसा बात नहीं है, ये बड़ी क्षेत्रों के लिए उपयुक्त होता है। ठीक है, प्रशासनिक संगठन के क्षेत्रीय सिद्धांतों की हानियाँ के संबंध में सही है, तो सही इसका होता है प्रशासनिक एकता एकरूपता कठिन हो जाती है, ये सही है। स्थानीय को बढ़ावा देता है, ये भी सही है। क्षेत्रीय हितों का आधिपत्य हो जाता है, ये भी सही है। और ये बड़े क्षेत्रों के लिए अनुपयुक्त तो नहीं है, ऐसा नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे गलत ऑप्शन पूछा है, तो ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व प्रचलित योग्यता प्रणाली का विकल्प नहीं है? तो ये विनिमय प्रणाली, ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। पूर्व प्रचलित योग्यता प्रणाली में जो है लूट प्रणाली आती है, संरक्षण प्रणाली आती है और कार्यालय प्रणाली आती है। ठीक है, विनिमय प्रणाली उसके अंतर्गत नहीं आता है, तो ए ऑप्शन सही होगा। 112 नंबर है, मास्लो द्वारा प्रतिपादित मानवीय आवश्यकताओं के पदक्रम में निम्नलिखित को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है। तो इसका जो कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित है उसमें जैविक है, सुरक्षा है, सामाजिक है, आत्मसम्मान है, आत्म है, प्रत्यक्षीकरण है। ठीक है, मास्लो द्वारा प्रतिपादित मानवीय आवश्यकताओं के पद यही माने जाते हैं। मास्लो का मानना है कि एक समय पर एक व्यक्ति के लिए एक आवश्यकता को पूर्ण करना लक्ष्य होता है। आप लोग मनोविज्ञान में पढ़े होंगे, मास्लो का त्रिकोणमिति त्रिभुजाकार जो है उसमें दिया था, तो सात सौ पद सोपान दिए थे।
छह पद सोपान दिए थे, ठीक है। तो सबसे पहला आता है उसमें जैविक, ठीक है, उसके बाद सुरक्षा, ठीक है, आदमी को अपने खान पान पूरा करने के बाद उसको सुरक्षा की महसूस होती है, वो सामाजिक फिर बनना चाहता है, फिर सामाजिक बनने के बाद वह उसकी जिज्ञासा होती है कि वो आत्मसम्मान पाए, उसके बाद जो है वो आत्म प्रत्यक्षीकरण यानी आत्मसंतुष्टि को लास्ट में प्राप्त करता है। तो यही मास्लो का जो है प्रतिपादित मानवीय आवश्यकताओं का पदक्रम माना जाता है, ठीक है। तो जैविक से शुरुआत होती है, उसके बाद सुरक्षा चाहता है, फिर सामाजिक बनना चाहता है, फिर आत्मसम्मान चाहता है, अंत में जो है वो मोक्ष की प्राप्ति यानी आत्म प्रत्यक्षीकरण को चाहता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस रिपोर्ट की सिफारिश पर ब्रिटेन में योग्यता आधारित भर्ती अपनाई गई? तो ये नॉर्थ कोट ट्रेवेल्यान रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। नॉर्थ कोट ट्रेवेल्यान रिपोर्ट की सिफारिश पर ब्रिटेन में जो है योग्यता आधारित भर्ती प्रक्रिया अपनाई गई थी, तो बी ऑप्शन सही होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, नायेल अल रोधन ने अपनी पुस्तक sustainable history and dignity of man the राष्ट्रीय सुशासन सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम मानदंड सम्मिलित नहीं किया था? तो ये नियंत्रण एवं संतुलन की व्यवस्था उसमें सम्मिलित नहीं किया था। सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नायफ अल रोधन ने अपनी पुस्तक sustainable history and dignity of man में जो है राष्ट्रीय सुशासन सुनिश्चित करने के लिए कतिपय मानदंड सम्मिलित किया है, जिसमें साम्यता एवं समावेशन, कानून की शासन एवं पारदर्शिता प्रमुख हैं, लेकिन इसमें जो है नियंत्रण एवं संतुलन की व्यवस्था को सम्मिलित नहीं किया था। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, सार्वजनिक पद पर बैठे व्यक्तियों की जिम्मेदारी के संबंध में जब एक अधिकारी विधिक कर्तव्य अनुपालन में असफल हो जाता है, यह क्या कहलाता है? तो यह कृत्याकरण कहलाता है। बी ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, सार्वजनिक पद पर बैठे व्यक्तियों की जिम्मेदारी के संबंध में जब एक अधिकारी विधिक कर्तव्य अनुपालन में जो है असफल हो जाता है, तब वह जो है कृत्याकरण कहलाता है। ठीक है, तो बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, स्वीडन में ओम्बुड्समैन निम्नलिखित में से कौन से कार्य करता कर सकता है? तो स्वीडन में ओम्बुड्समैन का अर्थ क्या होता है? ओम्बुड्समैन का अर्थ होता है सार्वजनिक ड्यूटी पर तैनात एक सॉलिसिटर। सबसे पहले जो है स्वीडन ने वर्ष 1809 में इसे जो है अपनाया था। ठीक है, और स्वीडन ने आर्म्समैन निम्नलिखित कार्य पहले करता है, कौन कौन से कार्य करता है ये जान लीजिए। ये कार्य करता है न्यायपालिका के विरुद्ध कार्य कर सकता है, दूसरा है आपके व्यक्तिगत शिकायतों पर कार्रवाई कर सकता है, तीसरा जो है आपका स्वतः संज्ञान लेते हुए कार्य कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पहला, आप न्यायालय के विरुद्ध कार्य कर सकता है, ठीक है, व्यक्तिगत शिकायतों पर कार्रवाई कर सकता है, ठीक है, संसद सदस्यों के विरुद्ध कार्य, संसद सदस्यों के विरुद्ध कार्य नहीं कर सकता है, ठीक है, स्वतः संज्ञान लेते हुए कार्य कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, पहला, दूसरा और चौथा इसमें आपका सही है। 117 नंबर प्रश्न है, खेल सिद्धांत the theory of games and economics behaviour शीर्षक की प्रमुख कृति से गहन रूप से ऋणी है, इसके लेखक कौन है? तो ये John von Neumann and Oskar Morgenstern, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। खेल सिद्धांत के महत्व को प्रतिपादित करने वालों में Martin Subic, Karl Deutsch and Oskar Morgenstern का नाम मुख्य माना जाता है। इसके व्यापक प्रयोग का श्रेय जो है जॉन न्यूमन को है। और खेल सिद्धांत the theory of games and economic behaviour के लेखक जो हैं John von Neumann and Oskar Morgenstern हैं। और सर्वप्रथम देखा जाए तो खेल सिद्धांत जो है जॉन वान न्यूमन ने गणित के क्षेत्र में विकसित किया था। इसके बाद जो है अर्थशास्त्र में उसे अपनाया गया था और बाद में जो है मार्टिन सुबिक, ऑस्कर मार्क्स मार्गसन ने सेलिंग द्वारा उसे जो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भी प्रयोग किया था, ठीक है। तो ये लोग जो थे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सर्वप्रथम प्रयोग किए थे। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने कहा है कि राजनीति के संदर्भ में शक्ति का अर्थ है एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के मस्तिष्क और क्रियाओं पर शक्ति? तो ये कहा था मार्गेंथाउ ने, सी ऑप्शन करेक्ट होगा। मार्गेंथाउ शक्ति का वर्णन मानव की शक्तियों के रूप में और एक आदमी द्वारा दूसरे आदमियों के दिमाग तथा कार्यों पर नियंत्रण के रूप में किया था। तो सी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, दो सूचियाँ दिए गई हैं, संधियाँ और प्रस्ताव है और वर्ष उसकी स्थापना कब की गई थी। तो S A L T second यानी सामरिक सशस्त्र परिसीमन वार्ता कब हुआ था? तो ये 1979 में हुआ था, ठीक है, 1979 में, यानी ए में आपका दूसरा सही हो जाएगा, ठीक है। और पीटीबी जिसको आंशिक परीक्षण प्रतिबंध संधि कहा जाता है, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना गठन किया गया था आपका उन्नीस में, ठीक है। तो उन्नीस में यानी बी में आपका तीसरा सही हो जाएगा, ठीक है। और शांति प्रस्ताव के अणु, ठीक है, शांति प्रस्ताव के लिए अणु ये वार्ता कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था, तो यानी तीसरा में आपका सी में आपका चौथा सही हो जाएगा। और I N F treaty मध्यवर्ती परमाणु बल संधि ये कब हुआ था? तो नाइनटीन एटी सेवन में हुआ था, तो डी में आपका पहला सही हो जाएगा, तो डी में आपका पहला सही हो जाएगा। तो दो तीन चार एक आपका कोट सही हो जाएगा। तो दो तीन चार एक आप किसमें है? तो यहाँ पे देख सकते हैं बी में है दो तीन चार एक, तो बी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
120 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कारक ने शीत युद्ध के पश्चात नव शिथिलता के विकास में योगदान दिया? तो नव शिथिलता के विकास में योगदान दिया था रीगन और गोर्बाचेव द्वारा I N F treaty, यानी मध्यवर्ती परमाणु बल संधि। ये कब हुआ था? अभी हम लोग पढ़े हैं। तो I F I N F T T ये हुआ था। ये संधि कब हुआ था? अभी लोग हम लोग पिछला क्वेश्चन पढ़े हैं, 1987 में हुआ था, ठीक है। तो इस पर हस्ताक्षर करके जो है शिथिलता के विकास में ये योगदान दिया गया था, ठीक है। और रीगन गोर्बाचेव शिखर वार्ता जो है कब हुआ था? तो ये 1985 में हुआ था और जिनेवा में संपन्न हुआ था ये शिखर सम्मेलन। और इस शिखर वार्ता में दोनों ही नेताओं ने जो है अंतरिक्ष में शस्त्र द्रोण पर नियंत्रण करने तथा धरती पर इनकी समाप्ति के लक्ष्य पर बल दिया था। इस प्रकार इस शिखर वार्ता ने जो है शीत युद्ध के पश्चात नव शिथिलता के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नौ अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था के लिए पहली बार मांग कब की गई थी? तो ये अल्जीरिया शिखर सम्मेलन में, अल्जीरियर्स शिखर सम्मेलन में, यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है। सितंबर 1973 में अल्जीरियर्स के चौथे गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन में जो है गुटनिरपेक्ष देशों ने धनी देशों को की शोषक प्रवृत्ति का पर्दाफाश करते हुए प्रचलित अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था द्वारा स्थापित असमानताओं की ओर ध्यान आकर्षित किया था। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। 122 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संघ आसियान के लिए सही नहीं है? नहीं पूछा है। तो प्रथम आसियान शिखर बैठक जो है नवंबर 2002 में हुई थी, तो ये बिल्कुल सही है। आसियान ने वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में दक्षिण पूर्व एशियाई परमाणु हथियार मुक्त घोषित किया गया था, ये भी सही है। आसियान व्यापार बाधाओं को हटाने तथा चीन, जापान और दक्षिण कोरिया के साथ आर्थिक संबंध विकसित करने के लिए कार्य कर रहा है, ये भी सही हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में आसियान का पूर्ण वार्ता साझेदार हो गया था, तो ये आपका सही नहीं है, तो डी ऑप्शन आपका इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उन्नीस सौ छियानवे में जो है भारत आसियान का पूर्ण संवाद सहभागी देश बना था, इक्यानवे में नहीं ये बल्कि कब हुआ था, तो ये उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था, ठीक है। तो इसलिए ये आपका कोटेशन गलत हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने इसका प्रयोग किया था संयुक्त राष्ट्र की आवश्यकता पर बल देने के लिए एकजुटता के नाम पर सहभागी कार्य कर रहा है? तो ये कहा था दाग हैमरसोल्ड ने, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। दाग हैमरसोल्ड ने इसका प्रयोग किया था संयुक्त राष्ट्र की आवश्यकता पर बल देने के लिए एकजुटता के नाम पर सहभागी का कार्य कर रहा है, ऐसा कहा था दाग हैमरसोल्ड ने। तो बी ऑप्शन आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन दुकानदारी कूटनीति का लक्षण नहीं है? दुकानदारी कूटनीति का लक्षण नहीं है पूछा है। तो यह शांतिपूर्ण दृष्टिकोण पर आधारित है, सही है। यह समझौते के माध्यम से शांति स्थापित करने हेतु कूटनीति का एक साधन है, ये भी सही है। यह संतुलन के अच्छे व्यवसाय के सिद्धांत पर आधारित है, ये भी सही है। यह केवल युद्ध द्वारा राष्ट्रीय हित की रक्षा के लिए प्रयास करता है, ये आपका गलत हो जाएगा, यानी ये कूट नहीं है, तो डी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। इस वीडियो का आज का अंतिम प्रश्न होगा और वीडियो को लाइक शेयर भी आप लोग कीजिएगा, लाइक शेयर नहीं करते हैं। तो चलिए अंतिम प्रश्न देखते हैं आज का। सूचना के अधिकार को प्रवर्तित करने वाला विश्व का प्रथम देश था। सूचना के अधिकार को प्रवर्तित करने वाला विश्व का प्रथम देश था तो वो स्वीडन था। सी ऑप्शन करेक्ट होगा। सूचना का अधिकार 1976 को प्रवर्तित करने वाला विश्व का प्रथम देश स्वीडन है, जिसने 1776 में अपने नागरिकों को सूचना का स्वतंत्रता प्रदान की। ठीक है, ये 1976 है। ठीक है, और भारत में सूचना पाने का अधिकार अधिनियम जो है 2005, सूचना की स्वतंत्रता अधिनियम 2002 के स्थान पर लाया गया था। सूचना का अधिकार कानून की जिम्मेदारी तय करेगा तथा इसका पालन नहीं करने वाले पर को जो है कड़ी सजा दी जाएगी, ऐसा व्यवस्था किया गया था। तो यहाँ पे पहला देश जो प्रवर्तित करने वाला था वो स्वीडन था, तो सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये रहा आज का पूरा वीडियो। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।